Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. BPSC TRE 3 को लेकर बहुत सारे आपके सवाल हैं, बहुत सारे कंफ्यूजन हैं। बीपीएससी के जो पूर्व चेयरमैन थे श्री अतुल प्रसाद जी, जब से वो रिटायर हुए उसके बाद कोई काम आगे बढ़ ही नहीं रहा है। जहां पर वो छोड़कर गए थे बीपीएससी को, जहां पर वो TRE 3 को छोड़कर गए थे, स्थिति आज वहीं की वहीं रुकी हुई है। TRE 3 का नोटिफिकेशन उनके समय आ गया था, आवेदन हो रहे हैं, इसके आगे कोई भी प्रक्रिया नहीं बढ़ रही है। ना ही अभी तक वैकेंसी आ पाई, टोटल कितनी सीटें हैं, ना ही इसका भी ऑफिशियल कोई Exam Date आ पाया। तो चीज़ें वहीं पर अभी अटकी हुई हैं। चेयरमैन को लेकर सरकार का खोज अभी भी जारी है। पहले खबर आई थी कि आमिर सुबहानी जी चेयरमैन होंगे, फिर इम्तियाज़ अहमद का नाम सामने आया, वो भी 26 फरवरी तक ही रहेंगे, वो रिटायर हो जाएंगे। फिर बीपीएससी की ही एक सदस्य हैं दीप्ति कुमारी जी, खबर है कि उनको फिर चेयरमैन बना दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें एक तरफ होती रहेंगी, लेकिन छात्रों को इंतज़ार है कि कितनी सीटें हैं ये ऑफिशियल वेबसाइट पर दिखे। पिछले दो तीन दिनों से ये अपडेट आ रही है कि आज वैकेंसी वेबसाइट पर दिख जाएगी, सीटें आ जाएंगी, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा है। दोस्तों अपडेट ये है लेटेस्ट इसमें कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की सीटें फाइनल हो गई हैं, लेकिन 1 टू 5 और 6 टू 8 में अभी जो फाइनल आंकड़ा है वो अभी क्लियर नहीं हुआ है। जो न्यूज़पेपर के माध्यम से खबर है कि छियासी हज़ार के लगभग पदों पर भर्ती होगी, इसमें अट्ठाईस हज़ार प्राइमरी के पद हैं, सिक्स टू एट में उन्नीस हज़ार, नाइन टेंथ में सत्रह हज़ार और अलेवन ट्वेल्थ में तेईस हज़ार, एग्जैक्टली तेईस हज़ार तीन सौ तिहत्तर, टोटल छियासी हज़ार के आसपास कुल सीटें हैं। लेकिन ये रिक्तियां वेबसाइट पर आनी जरूरी है तो ही जाकर ये हंड्रेड परसेंट क्लियर हो सकेगा। साथ ही साथ जब जिलावार डेटा वेबसाइट पर शो हो जाएगा तो ही तो छात्र डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी भर सकेंगे। फॉर्म भरते समय डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी देना है। आवेदन की लास्ट डेट बिल्कुल सामने है 23 फरवरी। अभी तक जब रिक्तियां जिलेवार हमको पता ही नहीं तो डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी हम कैसे दें। एक अंदाजे के हिसाब से छात्र भर रहे हैं। इसमें मैं आपको यही राय दूंगा कि आप अपना और आसपास के दो जिलों को डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी के रूप में भर लीजिए, क्योंकि अभी तक लास्ट डेट को लेकर कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। हालांकि मेरा मानना है कि लास्ट डेट जरूर बढ़ेगा क्योंकि आवेदन काफ़ी कम आए हैं। कल तक की अपडेट है कि टोटल 2 लाख रजिस्ट्रेशन हुए हैं, पौने दो लाख का फी पेमेंट हुआ है और सिर्फ 1.5 लाख फाइनल फॉर्म सबमिट हुए हैं। तो लास्ट डेट बढ़ेगा लेकिन ज़्यादा आगे नहीं बढ़ेगा। 4-5 दिन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको फिलहाल मानकर चलना है 23 फरवरी लास्ट डेट, और उससे पहले आपको अपनी आवेदन की प्रक्रिया कंप्लीट कर लेनी है, क्योंकि एग्जाम कराए जाने की जो तैयारी है वो 9 मार्च से है। 9 मार्च, 16 मार्च और 17 मार्च को परीक्षाएं आपकी हो सकती हैं, इसकी संभावना है, इसकी तैयारी हो रही है और आपको भी अपनी तैयारी साथ ही साथ करते रहनी है। हालांकि एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा बीपीएससी के लिए मार्च में परीक्षा कराना, क्योंकि लोकसभा के चुनाव है, आचार संहिता मार्च में लगना, उससे पहले परीक्षा हो गई तो, तो बेहतर है, नहीं तो फिर आपका एग्जाम ये लोकसभा चुनाव के बाद ही हो सकेगा। फिलहाल जो तैयारी है बीपीएससी की वो इन्हीं 3 डेट्स को लेकर है, 9, 16 और 17 मार्च। तो Total Vacancy आने वाले समय में देखने को जरूर मिलेगा वेबसाइट पर। Total Vacancy वेबसाइट पर आएगा, लेकिन इस भरोसे आप ना बैठे रहें कि पहले वैकेंसी आ जाए फिर हम फॉर्म भरें। ऐसे में लास्ट डेट नज़दीक है तो दिक्कत देखने को मिलेगी, आप आवेदन कर लीजिए। एग्जाम मार्च में प्रस्तावित जरूर है, लेकिन लोकसभा चुनाव का ऐलान कब होता है ये एक बहुत बड़ा फैक्टर होगा। जब ऐलान होगा इलेक्शन कमीशन के द्वारा, उसी दिन आचार संहिता लग जाएगी, फिर परीक्षा नहीं हो पाएगी। इस बार आवेदन काफ़ी कम आ रहे हैं, इसके कुछ कारण भी हैं। पहला तो बहुत सारे बच्चे अभी फॉर्म ही नहीं भर रहे हैं कि वैकेंसी अभी क्लियर नहीं है। दूसरा, N I S D L Ed one two five और सिक्स टू एट में आवेदन ही नहीं कर सकता, बी एड प्राइमरी में आवेदन नहीं कर सकता। नए जो बैचेज थे अपीयरिंग वाले, डी एल एड हो या बी एड हो, बाईस चौबीस सेशन, वो एलिजिबल नहीं है। एस्टेट दो हज़ार चौबीस आवेदन नहीं कर सकता। सीटेट वाले भी कन्फ्यूज ही हैं कि क्या करें, जिनका रिजल्ट अभी पंद्रह फरवरी को आया है, क्योंकि फॉर्म भरते समय सर्टिफिकेट मांग रहा है, सीरियल नंबर मांग रहा है, इशू डेट मांग रहा है, उनके पास तो कुछ है नहीं। हालांकि आप एलिजिबल जरूर हो गए हैं क्योंकि लास्ट डेट के पहले आपका रिजल्ट आ गया, लेकिन फॉर्म भरने में परेशानी हो रही है। हालांकि कैसे फॉर्म वगैरह आप भर सकते हैं, इस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, आप जाकर चैनल पर देख सकते हैं। लेकिन बीपीएससी आपका आवेदन स्वीकार करता है या नहीं, ये उन्हीं के ऊपर है, ठीक है, क्योंकि आप इंटरनेट वाला ही रिजल्ट जो सीटेट का है सीबीएसई की वेबसाइट पर, उसे ही आप अपलोड कर सकते हैं। डिजी लॉकर में आपके सर्टिफिकेट आने में समय लगेंगे। सर्टिफिकेट नंबर की जगह आप रोल नंबर या एनए लिख सकते हैं। इशू डेट में आप पंद्रह फरवरी दो हज़ार चौबीस सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यही कुछ जानकारी थी। और सीटों को लेकर एक और जानकारी निकल कर आ रही है कि महिला आरक्षण को लेकर कुछ पेज फंसा हुआ है। महिला आरक्षण पर एक बार पुनर्विचार हो रहा है और उसके बाद ही वैकेंसी को वेबसाइट पर डाला जाएगा। क्योंकि पचास परसेंट का आरक्षण है महिलाओं को, आपको पता ही होगा, न्यूनतम पचास परसेंट उनको दे दिया गया है और जो बची हुई सीटें हैं उस पर भी महिलाएं फाइट करती हैं। पचास परसेंट का आरक्षण है और सीटें ले जाती हैं महिलाएं सत्तर पचहत्तर परसेंट, कहीं कहीं अस्सी प्रतिशत तक। साथ ही साथ इस मामले में अभ्यर्थी कोर्ट भी चले गए जो पुरुष अभ्यर्थी हैं और इसको चैलेंज उन्होंने कर दिया है। और बिहार के कुछ ऐसे गजट हैं जहां पर पचास परसेंट पुरुषों को लेकर भी आरक्षण का प्रावधान है, तो कुछ इसमें पेच फंस रहा है और यही कुछ कारण हैं वैकेंसी वेबसाइट पर अभी शो नहीं हो रही है। इस तरफ से आपको लास्ट सजेशन ये रहेगा कि आपको फॉर्म भरना है तो रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, आवेदन वगैरह करके आप फॉर्म को सबमिट कर दीजिए। मुख्य मुद्दा यहाँ पर है आपकी तैयारी। आपकी तैयारी बेहतर होगी, पढ़ाई आप करते रहेंगे तो आपको नौकरी मिल जाएगी। इस बार कंपटीशन कम है, लेकिन बहुत सारे बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं, तो आप ये ना समझें कि बिना पढ़े हम सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो फॉर्म भर लें, वैकेंसी वगैरह तो आती रहेगी, Exam Date थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, परीक्षा तो आपको देनी ही होगी, चाहे आज हो या कल हो, तो आपको पढ़ते ही रहना होगा। एग्ज़ाम मार्च में हुआ तो सबके लिए होगा, डिले होगा तो एक्स्ट्रा समय सबको मिलेगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। लास्ट समय में अभी आवेदन में तेज़ी देखने को मिलेगी। अभी लास्ट के तीन दिन और बचे हुए हैं, यदि लास्ट डेट नहीं बढ़ा, अंतिम समय में बहुत सारे बच्चे फॉर्म भरते हैं। जो लोग वैकेंसी वगैरह का वेट कर रहे थे, आया तो नहीं, तो इनको फॉर्म भरना है वो अब भर ही लेंगे। वीडियो में कुछ ही पसंद आया तो लाइक और शेयर करिएगा। आगे कोई और अपडेट आती है आपको जानकारी दी जाएगी, आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। वीडियो को लाइक कर दें और बने रहें। Thanks for watching.